Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो sainik school का रिजल्ट में जो काउंसलिंग वाइज रिजल्ट चल रहा है, तो इसमें Seat Matrix आ गई है राउंड फाइव की। तो अपडेटेड Seat Matrix है, उसको हम देखेंगे कि कितना बदलाव आया वैकेंसीज में। राउंड फोर में कितनी वैकेंसी भरी गई थी, राउंड फाइव के लिए कितनी सीट बची है, कैटेगरी वाइज देखेंगे, गर्ल्स बॉयज सब देखेंगे, क्लास सिक्स और क्लास नाइन दोनों को हम टैकल करेंगे। और जैसा कि मैंने बताया था कि भाई जो ये Seat Matrix का पूरा गेम है, this is under control of reconsiders, those who have the option of reconsider. तो वो इसको पूरे को टैकल कर रहे हैं, वो पूरा समझो कि रेफरी वो बन गए हैं ना। अब ये गेम एनटीए के हाथ में है, एनटीए के हाथ में तो ना ही हो वही ठीक है, क्योंकि एनटीए तो फिर अलग ही गेम ले जाएगा इसको। दूसरा ना ये आईजैक के हाथ में है, अब एक सौ पचास वालों के हाथ में तो ना पहले था कुछ, ना अब है और ना आगे होगा, ठीक है। तो ये किसके हाथ में है? जिन बच्चों के नंबर दो सौ सत्तर प्लस हैं उनके हाथ में ये गेम है, ठीक है। वो इसको पूरे को मैं कहूँगा रेगुलेट कर रहे हैं। वो हम एक यहाँ पे जब हम पूरा डेटा देखेंगे उससे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से, अ, जो ये जो हाई स्कोरर बच्चे हैं वो इस पूरे जो राउंड है, राउंड पांच, राउंड छह, राउंड सात, इन तक इसको पूरा रेगुलेट कर रहे हैं, वो हम देखेंगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो। देखिए यहां पे हम देखो आगे, अब इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए आप। पहले मैं आपको एक बात यहां से अभी दिखा दूं भाई, देखो ये जो देखो ये पूरा देखो ये है sainik school का राउंड, ये है पूरी पूरा राउंड का वो है ये देखो निचोड़ भी मैं आपको दिखाऊंगा, पहले इसको देख लो एक बार। ये पूरा है देखो ये, ये जो, जो अब सीट बची है, जो सारी सीट बची है, एक तो इसको देख लेंगे मैं वन टू, चलो इसको हम एक बार बाद में देख लेंगे, फिर पहले इसको हम विश्लेषण कर लेते हैं। देखो एक्चुअली जब राउंड फोर था तो राउंड फोर में ये सीटें ट्रांसफर हुई थी, मतलब राउंड फोर में ये सारी सीटें ट्रांसफर हुई थी। पांच सौ सतहत्तर सीट थी बॉयज के लिए, कक्षा छह है ये हिसाब लिखा है। एक सौ चौबीस सीट थी कक्षा छह गर्ल्स के लिए, कक्षा नौ में एक सौ अठहत्तर थी और सोलह थी गर्ल्स के लिए। लेकिन जैसे ही राउंड फोर में जो Seat Matrix अपडेट होके आई उसमें क्या बदलाव आया, पांच सौ सतहत्तर की जगह कितने रह गई, पांच सौ इक्यावन। मतलब अगर मैं देखूं तो भाई ये पांच सौ सतहत्तर में से पांच सौ इक्यावन छब्बीस सीट भरी गई। तो मतलब रिकंसीडर कितने वालों ने भाई, मतलब ये हो गया कि बाकी सबने क्या कर लिया, पांच सौ इक्यावन में से मतलब छब्बीस सीट, तो पांच सौ इक्यावन बच्चों ने तो रिकंसीडर लिया था। तो इसीलिए मैं क्या कह रहा हूं कि भाई रिकंसीडर वालों को सीट मिलती है, वो उसको लेते नहीं, फिर से रिकंसीडर डाल देते हैं। तो पूरा गेम किसके हाथ में, आप यहां देखो एक सौ चौबीस सीट थी गर्ल्स की, भरी कितनी गई, मात्र 22 सीट, 124 में से 102 अगर देखा जाए तो 22 सीट भरी गई केवल गर्ल्स की। केवल गर्ल्स की कितनी? 22 सीट। अब कक्षा 9 की बात करें, कक्षा 9 में 160 रह गई, 178 थी तो कितनी? 18 सीट भरी गई। और गर्ल्स की अगर बात करें तो 4 सीट भरी गई 9 के लिए, ठीक है। अब सवाल ये भी पेरेंट्स का उठता है कि भाई सर देखिए ये तो ठीक है, लेकिन हमारा कब नंबर आएगा, क्या एक सौ दो सौ पचास वाले का आ जाएगा? पहले तो मैं एक बात कह दूं, देखो थोड़े थोड़े शब्द बड़े स्पष्ट रहेंगे प्लीज। 130 140 वाले जो हमारे ढीठ, ढीठ कहूंगा एक शब्द होता है ढीठ, ये चीजों को पूछना बंद करें। 140 वाले का हो जाए भाई कुछ ही नहीं होने वाला, ये ढीठता है, आपने देख लिया होगा ना भाई। आप, आप ये बताओ जानबूझ के आप बार बार वही हो जाएगा क्या, हो जाएगा क्या, हो जाएगा क्या, मतलब कुछ उसका एक भी लेवल होता है, ठीक है। आपने देख नहीं लिया 260, 270, 140 वाले का तो कुछ होना ही नहीं है। तो ये ढीठ तो मैं सब यूज कर रहा हूँ, वो ढीठ थोड़ा सा आप शांत बैठ जाए, वो अगली साल की तैयारी करे या जो भी उनको करना है अपने स्कूल में पढ़ाई करे, वहां करे, अपना समय यहाँ पे बर्बाद ना करे। लेकिन जो संकोच बना हुआ है वो बना हुआ है लगभग 240 से लेके 260 का। यहाँ पे जो मामला है ये फंसा हुआ है। और ये फंसाया किसने है? ये फंसाया है रिकंसीडर वालों ने। ये फंसाया किसने है? ये फंसाया है रिकंसीडर वालों ने। तो अब इसमें होगा क्या? अब, अब एक बात देखो यहाँ पे, एक और देखो ये डेटा, ये डेटा हो रहा है राउंड 3 में 935 सीट थी, फिर भी यहां भरी गई। मतलब अगर यहां देखें तो यहां पे ठीक ठाक सीट भरी गई, लेकिन अब तो सीट ही भरनी बंद हो गई, बिल्कुल ही भरनी बंद हो गई। देखो ना आप, 25-26 सीट भरी गई एक राउंड में, एक राउंड में 33 स्कूलों में सारी मिला मुलू के 26 सीट भरी गई है। मतलब हर एक स्कूल में एक एक सीट भी नहीं भरी गई, हर एक स्कूल में 33 स्कूल है, 33 सीट भी नहीं भरी गई। देखिए अब होगा क्या, होगा ये कि ये राउंड 5 आएगा अब, तो राउंड 5 में भी यही होना है, 10-12 सीट भरी जाएंगी, 15 भरी जाएंगी। राउंड 6 में भी यही होना है। राउंड 7 जैसे ही आएगा, ये जो रिकंसीडर का बटन है ये हो जाएगा डिसेबल, ठीक। और राउंड 8 में क्या करेंगे, वो एक पूरी लिस्ट जारी कर देंगे रैंक वाइज, ठीक। और फिर स्कूल क्या करेगा, सीधा कॉल करके पूछेगा do you want to join Korukonda Sainik School, उधर से बच्चा कहेगा नो, वो अगले से फोन करेंगे do you want to join this school, no, do you want to join this school, yes, तो चलिए आप डीडी जमा करिए। एक दिन का उसको समय देंगे, वो वहाँ पे एक दिन के लिए डीडी जाके जमा करता तो ठीक है, अदरवाइज वो जमा नहीं करता फिर तीसरे को कॉल करेंगे, चौथे को कॉल करेंगे, तो ऐसे करके इसको विद इन 10 डेज निपटा देंगे। लेकिन, लेकिन यहां पे एक बहुत ही बड़ा भयंकर प्रश्न ये लग गया है, वो दिन आएगा कब? वो आ रहा है दिन अक्टूबर में। बस इसका रोना ये है, अगर ये काम को अभी कर दें इसको, एक तो राउंड का इतना लंबा लंबा समय जुलाई में पूरा चला जाएगा, मतलब इतना भी ये बहुत ही लंबा लंबा समय इन्होंने दिया है। हालांकि अभी अगले राउंड का शेड्यूल अभी इन्होंने प्रॉपर नहीं दिया, हो सकता है अगले राउंड में ऐसा कर दें, लेकिन चार राउंड तक ये होना था, कोई मैसेज आ जाए, अपडेट मैसेज आ जाए, क्योंकि इनमें राउंड में सीट भरी नहीं जा रही है। ऐसा भी हो सकता है कि भाई नेशनल टेस्टिंग या O A I ISEC all India Sainik school admission council कोई नोटिस दे के आ जाए और वो ये लिख दे कि नहीं भाई अब ये इतना लंबा राउंड नहीं, क्योंकि सीट ही नहीं भरी जा रही है भाई। आप ये देखो ना, राउंड चार में मात्र छब्बीस सीट भरी गई, पच्चीस छब्बीस जो भी है, छब्बीस सीट भरी गई, मतलब एक ही बच्चा एक महीने में एक ही बच्चा एडमिशन ले पा रहा है एक स्कूल में, तो ये तो कोई पॉइंट नहीं बन गया। तो अब ये मुझे लगता है ये all India Sainik school admission council को भी समझ में आ गया होगा कि मामला ऐसे नहीं, वो राउंड राउंड करके नहीं चला जाएगा, क्योंकि वो शेड्यूल भी लंबा है। अब जुलाई से चल जाएगा, जुलाई से पूरा पूरा जुलाई पांचवें राउंड में चला जाएगा, फिर अगस्त चला जाएगा छह राउंड में, ठीक है, फिर सितंबर में पूरा सातवां आठवां राउंड चला जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, लेकिन वैकेंसी भी तो भरनी चाहिए। अब सातवें राउंड तक कोई वैकेंसी भरी नहीं जानी, तो इसमें अब ये होने वाला है। अब हम एक बार नजर डालते हैं कि वैकेंसीज पे क्या क्या है, Seat Matrix में वैकेंसीज क्या क्या दिख रही हैं, उस पर हम एक बार नजर डालते हैं। देखिए भाई, आपको sainik school military school की तैयारी करनी है, आप हमारी अकेडमी से ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिए हमारे चार बच्चे एक सौ पचास में से एक सौ पचास वाले थे इस बार। देखो ये जो Seat Matrix आई निकल के, आप ये देखेंगे कक्षा नौ के लिए है, ये पूरा यहाँ से Seat Matrix आप यहाँ से चेक कर लेते हैं। इसको मैं उसमें ले आता हूँ एक बार, जो पीडीएफ है उस, उस, उस फॉर्मेट में देखते हैं इसको, सारे को देखेंगे राउंड। देखिए ये है आपका किसका, ये कक्षा छः की है, ये किसके लिए अभी कक्षा छः की है राउंड के लिए, ठीक है भाई, ये कक्षा छः की है अभी राउंड के इसके लिए, ठीक, हाँ ये पूरा कक्षा छः का, छः का है पूरा, ये पूरा कक्षा छः का। तो पहले ये उनतीस या सत्ताईस थी, अब ये कम होती है, यहाँ से टोटल काउंट ये चल रहा है। तो आप इसको कैटेगरी वाइज आप इसको देख लो पूरा, ये हो गया। सारे sainik school है जितने भी हैं सरकारी sainik school है, जितने भी है क्या है सरकारी sainik school है भैया, ठीक है, सरकारी sainik school है जितने भी हैं। अपनी कैटेगरी वाइज देख लेना, अपनी कैटेगरी वाइज देख लेना किसकी किसने, देखो यहाँ से ओबीसी अदर स्टेट ओबीसी पूरी कैटेगरी है, ठीक है। ये हो गया दो, ये हो गया एक और आपका तीन, ये कक्षा छः की है सरकारी sainik school की, ये एक और हो गया, ये एक और हो गया, और ये एक और हो गया, पूरा ये पूरा हो गया आपका सिक्सटी सिक्स, मतलब तैंतीस, तैंतीस है तो गर्ल्स और बॉयज मिला के सिक्सटी सिक्स हो गया। ये तो हो गया हमारा किसका, कक्षा छः का। अब बात करते हैं हम कक्षा नौ का, ठीक है। नौ में अगर देखें तो नौ में मात्र एक सौ साठ, हालांकि नौ में भी ऐसा कोई जल्दी जल्दी सीट नहीं भरी जा रही कि जल्दी जल्दी भरी जा रही, पर लेकिन वो रिकंसिडर वाला मुझे लगता है वही यहाँ पे भी कहीं ना कहीं मस्ती कर रहा है। ये हो गया, ये पूरा हो गया आपका तीसरा, ये पूरा हो गया चौथा, ये हो गया पांचवा, ये हो गया छठा, ये हो गया सातवां। और एक sainik school हमारे ये भी हैं, ये है हमारे एनएसएस। बड़ा सुहावना सुंदर सा नाम दिया है एनएसएस, ठीक, सुंदर सा नाम है एनएसएस, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप, ऐसा एक उलझाने वाला नाम, पेरेंट्स को समझ ही ना आए कि क्या है। अरे कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। प्राइवेट पार्टनरशिप क्या है? पार्टनरशिप क्या, कितनी कितनी हिस्सेदारी है इनमें सरकार की? जीरो। इनमें अगर पूछा जाए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, इसमें है कितनी सरकार की हिस्सेदारी? इनमें जीरो है सरकार की हिस्सेदारी। तो फिर बस सरकार की तरफ से एक एफिलिएशन लेटर है बस, जैसे सीबीएसई, ऐसे तो सारे जितने भारत के स्कूल है सारे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंदर है, जितने भी स्कूल है सब, क्योंकि एफिलिएशन कहां से मिल रहा है? सीबीएसई एफिलिएशन दे रही है उनको, कोई तो एफिलिएशन दे ही रहा है। तो देखो इसमें देखो भाई, ये सारी सीटें खाली हैं, जिसको इनमें जाना हो भरपूर सीटें खाली हैं, 212, 142, 144। मैं बार बार कह रहा हूं, घर से हाथ पकड़ के ले जाएंगे आपका। इनकी सीट लगभग 4500 से लेके 5000 सीट खाली है। और जो बच्चा यहाँ पे जाएगा, जाने के बाद मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूं कि एक साल ही टिक पाएगा भाई। जिस देखो, जिस बच्चे को पढ़ाई लिखाई नहीं करनी, जिसको मतलब मस्ती करनी है, उस वो तो देखो कहीं भी टिक जाएगा, ठीक है। लेकिन जो बच्चा सीरियस होगा, एजुकेशन जिसका मेन टारगेट होगा, जिसका बच्चे का टारगेट होगा एनडीए आर्मी में ऑफिसर बनना, आईएएस आईपीएस बनना, वो भाई बच्चा यहाँ पे सेकंड भी मतलब हाल तो जाएगा नहीं, अगर चला भी गया तो बस वो समझो कि बीच में ही आएगा एडमिशन कटा के। ये है देख लो इनका, ठीक, ये इनका सारा है, भरपूर वैकेंसी है, पैंतालीस सौ पांच हजार वैकेंसी है, तो इसमें तो कोई बात है नहीं। अब देखो जैसे मैं बता रहा हूँ पिछली बार का अगर देखो तो ये देखो, देखो ये राउंड का उसका था, तो पहले उसमें देखो एक एग्जाम्पल से समझिए आप, इसे एक एग्जाम्पल से समझिए आप। देखो ये कितनी है, राउंड फोर की बात करूँ सत्ताईस वैकेंसी है और चार है, है ना। और जब हम आपका इसमें आते हैं राउंड फाइव में, तो ये कितनी रह गई, तेईस रह गई और तीन रह गई, मतलब चार यहाँ पे भरी गई और एक वैकेंसी यहाँ पे भरी गई, पांच वैकेंसी इसमें sainik school कालीखरी में भरी गई, ठीक। तो ऐसे ऐसे पूरी वैकेंसी ये Seat Matrix अपडेट हो रही है, क्लियर। ये सारी अपडेशन ऐसे हो रही है Seat Matrix की। अब मुझे लगता है आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब राउंड फिर से चालू हो जाएगा, तीन जुलाई चार जुलाई से ऐसा ही कुछ का शेड्यूल है, वो तब से फिर से राउंड फाइव स्टार्ट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ all India Sainik school admission counselling इसमें कुछ एक्शन लेगा, क्योंकि इससे तो कुछ नहीं होने वाला, इससे तो राउंड राउंड ही होता रहेगा, रिजल्ट कुछ आएगा नहीं। और जिन बच्चों को ये देखो, ये था नौ सौ पैंतीस, ये राउंड थ्री का था। देखो जिन बच्चों को कुल मिला के ये है कि एक बात यहाँ पे मैं स्पष्ट बता दूँ भाई, ध्यान से सुनना मेरी बात। आपका दिसंबर में पंद्रह से सत्रह, पंद्रह दिसंबर को RMS C E T का एग्जाम है, और अगर आप अक्टूबर तक, सितंबर भी पूरा चला जाएगा, अक्टूबर तक इस राउंड में चले गए, अक्टूबर तक, और let us suppose आपका किसी sainik school में दूर दराज वाले में सिलेक्शन हो गया, और आपके नंबर 240 है या उससे ज़्यादा है, मैं एक बात जानना चाहता हूँ, जब आप अक्टूबर तक आ ही चुके हो तो अक्टूबर और नवंबर दो महीने और बचे हैं, तो क्यों ना आप बिल्कुल अपना मनपसंद sainik school लो, फ्रेश बैच में जाओ और या मिलिट्री स्कूल को टारगेट करो, तो मुझे लगता है वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। तो सितंबर अक्टूबर में जाने का कोई पॉइंट नहीं बनता, मुझे नहीं लगता कोई इसका फ़ायदा भी है। तो टू ज्वाइन हॉस्टल बैच को आप व्हाट्सएप करना और उस पर लिखना I want to know about hostel batch, हमारी टीम आपको सारा समझा देगी कि फ़ीस स्ट्रक्चर कैसा है, एडमिशन कैसे लेना है, क्या क्या है सब। और ये अभी धुआंधार प्रैक्टिस चली हुई है, धुआंधार। मैं इसलिए मैं कहता हूँ जो बच्चा 230 240 का है तो थ्योरी तो उसकी हो ही रखी है, उसने पहले साल थ्योरी ही पढ़ी है बस। भाई जिस बच्चे के नंबर 230 आए तो उसने पूरी साल थ्योरी ही पढ़ी है, लेकिन ज़रूरत किसकी है? प्रैक्टिस की। और प्रैक्टिस के मामले में हमारी एकेडमी है नंबर वन। ज्वाइन करो इस बैच को और अपनी सीट पक्की करो मिलिट्री स्कूल, sainik school में। अपना ड्रीम sainik school को घोड़ा खाल चाहिए तो घोड़ा खाल, नालंदा चाहिए तो नालंदा, चित्तौड़गढ़ चाहिए तो चित्तौड़गढ़, और मिलिट्री स्कूल अजमेर, धौलपुर, आपका बेलगांव, बेंगलोर, जो भी चाहिए चैल वो यहाँ से लो, ठीक। और अगर आपको ऑनलाइन तैयारी करनी है तो ऑनलाइन भी बेस्ट है। ये हमारा R M E C E T का फाउंडेशन onlinecourse चला हुआ है, इसमें ये सारी फैसिलिटीज़ हैं तमाम तरह की। ये हमारे लाइव बैचेज चले हुए हैं sainik school का, ये इनमें दोबारा रिवीजन, एक बार रिवीजन हो चुका है, दोबारा स्टार्ट हो गया है फिर से नया एकदम फ्रेश। तो इन सारे बैचेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका जो आर I am C तो R I M C, R M S, I, ISAC, U P, ये सारे, ठीक है। रामकृष्ण मिशन विद्यापीठ एक बेहतरीन स्कूल है, आप इसका भी हमारा ये एक वीडियो कोर्स है, इसको अपील कर सकते हैं, आप इसका लाइव बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी स्थिति है, इस चीज़ को ध्यान में रखो और समय बिल्कुल भी नहीं गंवाना आपको, क्योंकि समय ही सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाएगा आपके सिलेक्शन में अगली साल या उससे अगली साल। बहुत सारे बच्चे कोई दिक्कत नहीं इस बार नहीं हो रहा तो नाइन्थ की तैयारी में जुड़ जाओ। अरे जरूरी थोड़ा ना है भाई, भाई जरूरी नहीं है, जरूरी थोड़ा ना है कि चलो ठीक है इस बार sainik school नहीं मिल रहा है तो जरूरी नहीं है कि अपना आप गड्ढे में कूद जाए, नहीं। अरे नाइन्थ की तैयारी में जुड़ जाओ ना, दो साल में नाइन्थ का भी पेपर निकाल लोगे। sainik school का मतलब ही तो sainik school है भाई। sainik school में कोई बच्चा नाइन्थ से पढ़ाई करे या छह से पढ़ाई करे, कोई अंतर थोड़ा ना आ रहा है। कुल मिला के उसके फंडामेंटल्स, उसके बेसिक मजबूत होने चाहिए। अगर फंडामेंटल्स मजबूत है, बेसिक मजबूत है, बच्चे का एजुकेशन में पकड़ है, तो फिर बारहवीं के बाद उसको कौन कामयाब होने से रोक रहा है? कोई भी नहीं, ना मैं, ना आप, ना बच्चा। उसका कामयाब होना सुनिश्चित है, पक्का है। तो बस आपको उसी दिशा में आपको कदम बढ़ाना है और कंटिन्यूटी के साथ तैयारी करनी है। और तैयारी कौन सी अकेडमी बेहतरीन कराएगी? GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। Thank you students, thank you parents.